Hello friends, good evening. We will discuss chapter number first of class 10 science chemical reaction and equation. So chapter का टाइटल जैसा कि हमें दिया है तो चैप्टर का नेम ही हमें chemical reaction and equation दिया है तो उससे पहले हमें चैप्टर आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले हमें chemical reaction के बारे में समझना होगा। तो chemical reaction क्या होता है? chemical reaction एक प्रोसेस होता है, ठीक है? It's a process in which two or more substances, ध्यान से सुनना, it's a process in which two or more substances form new substances. ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें दो और दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस, टू और मोर सब्सटेंसेस, ठीक है, two or more substances form new substance, कोई नया सब्सटेंस। देखो वन और मोर नहीं बोल सकती मैं, क्यों? क्योंकि ओ है, ऑक्सीजन है, वो कभी भी अगर ऑक्सीजन के साथ जब तक तुम कुछ रिएक्ट नहीं कराओगे वो ऑक्सीजन ही रहेगा, इसीलिए वन नहीं लिखते हम, हमेशा टू और मोर, दो या दो से ज़्यादा के बीच ही ये chemical reaction होता है। और हम इसे कभी भी रिवर्स नहीं किया जा सकता। हम अगर हम chemical reaction कर रहे हैं तो हम इसे किसी chemical reaction से ही रिवर्स करा सकते हैं, कोई फिजिकल रिएक्शन हम यूज़ नहीं कर सकते फॉर chemical reaction को कभी भी रिवर्स करने के लिए फिजिकल मेथड हम यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब केमिकल इक्वेशन क्या होता है? अच्छा, केमिकल इक्वेशन क्या होती है? मैंने कहा टू और मोर सब्सटेंसेस, देखो सब्सटेंसेस, मैंने सब्सटेंसेस बोला पर मैंने यूज़ ओ करा, क्यों? सब्सटेंस अगर मेरे को लिखना था तो मैं ऑक्सीजन लिखती लिखती। तो केमिकल इक्वेशन यही होता है, a chemical reaction can be represented by a chemical equation. हम किसी एक chemical reaction को केमिकल इक्वेशन से शो कर सकते हैं, रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे अब मैंने, मैं बहुत बड़ा अगर लिखूँ, जैसे मैं लिखती हूँ magnesium react with oxygen, magnesium ribbon burnt in air, oxygen gives us magnesium oxide. जो हमारी मैग्नीशियम रिबन है वो बर्न हो रही है एयर में, बर्न हो रही है एयर में। अच्छा, मैग्नीशियम रिबन क्या है? सॉलिड है, और ऑक्सीजन क्या है? गैस है। जब ये दोनों एक दूसरे से रिएक्ट कर रहे हैं, इनका प्रोडक्ट क्या निकल रहा है? मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या निकल रहा है? मैग्नीशियम ऑक्साइड निकल रहा है। तो देखो यहाँ मैंने ये यूज़ करा, फिर यहाँ मैंने ये सिंबल यूज़ कर लिया। यही chemical reaction को, जैसे अब मैंने ये लिखा, इसके बजाय अगर मैं एमजी लिख देती तो it's a very easily for me, ये बहुत ज़्यादा ईजी पड़ जाएगा। तो किसी chemical reaction को हम केमिकल इक्वेशन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जैसे मैंने मैग्नीशियम को, मतलब मैग्नीशियम ऑक्साइड का रिएक्शन मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन करके दिखाया, लिखकर दिखाने से ज़्यादा बेटर था मैं एमजी जो कि सॉलिड है प्लस O2 जो कि गैस है को लिख देती मैग्नीशियम ऑक्साइड।
क्लियरिटी है? ठीक है। अच्छा, अब केमिकल इक्वेशन लिखने के लिए, केमिकल इक्वेशन लिखने के लिए हमें दो चीज़ चाहिए होती हैं। क्या? एक होता है हमारा रिएक्टेंट, रिएक्टेंट और एक होता है हमारा प्रोडक्ट। अब हमारा रिएक्टेंट क्या होता है? रिएक्टेंट हमेशा हमारे एरो के बैक साइड में होता है और प्रोडक्ट हमेशा हमारे एरो के हेड साइड में होता है। क्या है, रिएक्टेंट के बीच में हम एक प्लस के सिंबल से उसे रिएक्टेंट बना देते हैं। दो ऐसे, दो ऐसे सब्सटेंसेस जो एक दूसरे में रिएक्ट कर रहे हैं कोई नया सब्सटेंस फॉर्म करने के लिए, उन्हें रिएक्टेंट बोल देते हैं, जो रिएक्ट कर रहे हैं इसलिए देखो रिएक्टेंट। और जो इनका प्रोडक्ट बनता है वो होता है आपका, मतलब जो इनके बनने से जो न्यू सब्सटेंस फॉर्म होता है वो बन जाता है आपका प्रोडक्ट। तो रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट, ठीक है। अच्छा, अब ये तो था आपका टाइटल एक समझाना, मेरे को, मेरा जो था ये था एक कि मेरे को आपको टाइटल समझाना। अब हम स्टार्ट करते हैं chemical reaction. तो देखो जब chemical reaction हो रही है, जब chemical reaction हो रही है तो क्या होता है, देखो जब chemical reaction हो रही है, ठीक है, तो क्या होता है कि हमें कैसे पता चल रहा है कि केमिकल में मतलब कोई रिएक्शन हो रहा है, हमें कैसे पता चलेगा कि हाँ कोई रिएक्शन हो रहा है? तो जब चेंज हो स्टेट में, किसी दो इनके बीच में किसी अगर स्टेट में चेंज आ रहा है, जैसे मैग्नीशियम क्या बन रहा है, ये सॉलिड बन रहा है, ऑक्सीजन की स्टेट में चेंज आ रहा है तो ये मैग्नीशियम ऑक्साइड बना रहा है, ठीक है। चेंज इन स्टेट हो, चेंज इन कलर हो, चेंज इन टेम्परेचर हो या इवोल्यूशन ऑफ गैस हो, मीन्स गैस में बन के उड़ जाता है, ठीक है वो। अच्छा, अब chemical reaction हमारे डेली लाइफ में भी हो रही है, बिल्कुल हो रही है। आगे सिक्स चैप्टर में लाइफ प्रोसेसेस में आपने पढ़ा है, मतलब पढ़ना होगा भी, कि हमारे बॉडी में भी बहुत सारे रिएक्शंस चल रहे हैं। जैसे रेस्पिरेशन हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, डाइजेशन ऑफ फूड हो गया, रस्टिंग ऑफ आयरन हो गया, फॉर्मेशन ऑफ कर्ड हो गया, ये सब क्या है, chemical reactions है। अब केमिकल इक्वेशन क्या होता है? तो केमिकल इक्वेशन एक ऐसा रिएक्शन, रिएक्शन होता है, मतलब केमिकल इक्वेशन क्या होता है, a chemical reaction can be represented by a chemical equation. एक chemical reaction को जब हम रिप्रेजेंट करें किसी इक्वेशन से तो उसको केमिकल इक्वेशन बोल देते हैं। और it's involve use of symbol, ये इन्वॉल्व करता है सिंबल यूज़ करना, किसके, सब्सटेंसेस के, जिसके बीच में हमने रिएक्शन कराया, it means reactant and product के सिंबल यूज़ करना ऑफ एंड उनके फिजिकल स्टेट को मेंशन करना कि वो था क्या। जैसे मैंने मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन में मैंने बताया कि ये सॉलिड था, ये गैस था और इनका रिएक्टेंट क्या बना, वो भी एक सॉलिड बना। तो इनकी फिजिकल स्टेट को मेंशन करना, ठीक है। ये हो जाता है केमिकल इक्वेशन। और हो जैसे सॉलिड हो गया, लिक्विड हो गया और गैस हो गया, और एक्वेस सॉल्यूशन। एक्वेस सॉल्यूशन क्या होता है? ये एक ऐसा सॉल्यूशन होता है जिसमें सॉल्वेंट क्या होता है, वाटर होता है। अच्छा, अब सॉल्वेंट क्या होता है? जिसमें सबसे ज़्यादा मात्रा किसकी हो, वाटर की हो, ठीक है, ठीक है। अब क्या होता है, जब हम केमिकल इक्वेशन के बारे में पढ़ते हैं ना, तो हमें केमिकल इक्वेशन को बैलेंस भी करना होता है। अब जैसे मैंने देखो यहाँ मैग्नीशियम का आ, मतलब मैग्नीशियम और ऑक्सीजन का रिएक्टेंट रिएक्शन तो कराया और मैंने मैग्नीशियम ऑक्साइड लिख दिया, लेकिन इधर देखो यहाँ हमारे पास मैग्नीशियम का एक ही कंपाउंड है, लेकिन यहाँ हमारे पास रिएक्ट ऑक्सीजन का दो एटम है। जब हमारे पास इसके पास दो एटम है तो यहाँ पर भी दो होने चाहिए, पर इनके पास तो दो नहीं है। तो हमें क्या करना है, मैग्नीशियम सॉलिड प्लस ऑक्सीजन, देखो यहाँ दो है ना, यहाँ दो है, यहाँ एक भी नहीं है, हमें इसको दो से मल्टीप्लाई करना है। अब देखो ओके दो हो गए, लेकिन अभी यहाँ मुझसे क्या गलती हो गई, मैग्नीशियम एक ही है, ऑक्सीजन दो है, यहाँ मैग्नीशियम दो हो गया और ऑक्सीजन दो है, ये ठीक है। अब हम क्या करें, यहाँ पे भी दो से मल्टीप्लाई कर दे, ये हो गई हमारी केमिकल इक्वेशन क्या, बैलेंस। तो बैलेंसिंग इक्वेशन आ जाता है पेपर में, बैलेंसिंग इक्वेशन आ जाता है पेपर में। तो हमें इस तरीके से तो नहीं करना, तो हमें क्या करना है, जैसे मैं एक एग्जांपल लेते लेती हूँ। तो देखो जैसा कि मैंने एग्जांपल लिया क्या, iron plus water, iron plus water ने हमें मिलकर क्या दिया, जब इनके बीच रिएक्शन हुआ उन्होंने दिया ferric oxide plus hydrogen, ferric oxide plus hydrogen. अब हमें इसे करना है बैलेंस। तो देखो हमें क्या करना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हमें एक बॉक्स बनाना है इन पेपर, बॉक्स टाइप में बनाना है। जैसे अगर ये दो मार्क्स में आते हैं तो आपको बॉक्स बनाकर ही करना है मेनली। तो इस तरीके से बना लिया, ऊपर हमने एलिमेंट लिख लिया जो एलिमेंट हमें इसमें गिवन है। रिएक्टेंट की साइड कौन, मतलब कितने कितने ज़्यादा एटम इधर हैं रिएक्टेंट में और कितने प्रोडक्ट में, तो ये लिख रहे हैं हम इसलिए, ठीक है। तो जैसे एलिमेंट हमारे यहाँ देखो एक आयरन है, एक हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, तो आयरन हाइड्रोजन ऑक्सीजन। अच्छा देखो रिएक्टेंट में इसका क्या है, एक ही है, वो है, एक ही तो है रिएक्टेंट, तो हमने वन लिख लिया। लेकिन प्रोडक्ट में इसके यहाँ पे तीन हैं और यहाँ पे देखो हाइड्रोजन के दो हैं और यहाँ पर भी ये दो हैं, it means ये तो सुटेबल है। अब देखो ओ ऑक्सीजन का कितना है, एक है, पर इधर जाकर कितना है, फोर है। हमें क्या करना है, अब इनको क्या करना है, इक्वल बनाना है। तो हम पहले देखो यहाँ तीन है तो यहाँ तीन करने के लिए हम इसे तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये दोनों सेम ही है, पर यहाँ चार है तो यहाँ चार करने के लिए हम इसे फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अच्छा अब हमने क्या करा, रिएक्टेंट में तीन से मल्टीप्लाई करा है तो देखो थ्री एफ ई लिखा, प्लस देखो हमने वाटर के साथ कुछ नहीं करा, अब फेरिक ऑक्साइड हमने इधर भी कुछ नहीं करा और हाँ हमने इधर एक चीज़ करी, वाटर के साथ हमने क्या करा, हमने फोर को मल्टीप्लाई करा ऑक्सीजन से करा, और फेरिक ऑक्साइड प्लस हमने प्रोडक्ट के साइड कुछ नहीं करा। अब आप बोलोगे कि प्रोडक्ट में यहाँ पे दो हैं, प्रोडक्ट देखो रिएक्टेंट भी कितने भी हो सकते हैं और प्रोडक्ट भी कितने भी हो सकते हैं, ठीक है। अब जैसे ग्लूकोज बनता है तो बाय प्रोडक्ट तो निकलते हैं ना, हमारा एक्चुअल में प्रोडक्ट यही है, पर ये जो निकला ये एक बाय प्रोडक्ट में इसका साथ देने के लिए है, ठीक है। तो अब ये आयरन हो गया, यहाँ पे ये बैलेंस हो गया। अब देखो अब हम एक और बॉक्स बनाते हैं, देखो अब एफ ई एच ओ क्या है, देखो रिएक्टेंट की साइड में यहाँ तीन है और यहाँ पे देखो प्रोडक्ट में भी, यहाँ देखो हाइड्रोजन के पास यहाँ पे दो हैं, देखो यहाँ कितने हो गए, अब यहाँ पे आठ हो गए हैं, यहाँ एट हो गए ना। अब तो यहाँ क्या करना है, यहाँ पहले आप एट लिखोगे, यहाँ तो दो ही हैं, ठीक है, यहाँ ऑक्सीजन के पास भी फोर है और इधर भी फोर है। अब हमें क्या करना है, हमें इसे फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, इसे फोर से। तो अब क्या करना है, हम इसे फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो three F E plus four H two O is is equals to F E three O four. अच्छा अब हमने देखो हमने प्रोडक्ट के साइड मल्टीप्लाई करा है, तो हम क्या करेंगे प्लस फोर एच टू, ठीक है। देखो अब थ्री है, तीन आयरन के हो गए, देखो यहाँ तीन है आयरन के पास, यहाँ फोर, अ, हाइड्रोजन के हो गए, यहाँ एट हो गए, देखो यहाँ पे भी एट है, ऑक्सीजन के पास फोर है और यहाँ कोई ऑक्सीजन के पास फोर है। तो इस तरीके से हमें करनी होती है केमिकल, मतलब केमिकल इक्वेशन को बैलेंस। तो इस तरीके से हमें इक्वेशन बैलेंस करने के लिए पेपर में आ जाता है।